अपने चेलो के साथ भोजन करते समय उसने खड़े होकर उनके रदय में अपने भरपुर उद्धार के सत्यों को लिखने के लिए उनके पैर धोए हम सभी को माफी के सू समाचार को जानना चाहिए और उसमें विश्वास करना चाहिए जो येशु ने अपने चेलो के पैर धोते समय उनको सिखाया था लेकिन पत्रस ने पहले निश्चित रूप से येशु को अपने पैर धोने के लिए मना किया था पत्रस ने उससे कहा तू मेरे पाउं कभी न धोने पाएगा और यहां उसके खुद की इच्छा से जन्मे विश्वास की अभी व्यक्ती थी लेकिन येशु ने उससे कहा जो मैं करता हूं तू उससे कभी नहीं जानता परन्तु इसके बाद समझेगा अब पानी और आत्मा के सुसमाचार से हम बाइबल के वचनों को समझ सकते हैं जो पहले हमारी समझ से बहार थे वहाँ सत्य के वचन है पानी और आत्मा का सूसमाचार पापो की माफी जो पापी को पूरे दिल से विश्वास करने के द्वारा धर्मी बनाता है पत्रस दूसरे चेलों के साथ मचली पकड़ने के लिए गया जैसे वे येशु को मिलने से पहले करते थे वैसे ही बाद में येशु उनके सामने प्रगट हुआ और उनको बुलाया येशु ने उनके लिए भोजन तयार किया था और जब वे भोजन कर रहे थे तब पत्रस को येशु ने पहले कहे थे उन सब्दों को एहसास हुआ जो मैं करता हूँ तू उसे अभी नहीं जानता परण तू इसके बाद समझेगा उसे अंत में एहसास हुआ कि येशु के उसके पैर धोने थे उसका क्या मतलब था येशु ने मेरे सारे पापों को धो दिया है मेरी कमजोरी के कारण किये हुए सारे पाप उसमें जो भविश्य में करने वाला हूँ वो पाप भी सम्मिलित है पतरस ने अपने इच्छा के द्वारा जन में पापों को छोड़ दिया और येशु के बप्तिसमा और उसके लहु यानि की पापों की माफी के सुसमाचार पर मजबुत रहने की सुरुआत की भोजन करने के बाद येशु ने पतरस से पुछा क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है अब येशु के प्रेम में विश्वास से मजबुत होकर पतरस ने कबुल किया हाँ प्रभू तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रिती रखता हूँ पत्रस उत्तर दे सका क्योंकि उसे एहसास ही कि येश्व ने जब कहा कि परंतु इसके बाद तु समझेगा उसका मतलब क्या है। वह अपने सच्चे विस्वास यानि कि येश्व के बक्तिस्मा और उसके लहु पर विस्वास पापों की माफी के सूसमाचार का विस्वास कबूल करने में शक्सम बना। बाद में वहां परमेश्वर का सच्चा सिवक बना उस अनुभव के बाद पत्रस ने अपने दूसरे चेलों ने बृत्यू तक सू समाचार का प्रचार किया पॉलुस जिसने बेरेमी से मसुयों को सताया था उसने भी रोमन सामराज़क के कठी समय में सू समाचार की गवाई दी थी आप परमेश्वर के सच्चे सिवक कैसे बन सकते हैं मेरे सारे पापों के लिए उसने अनन्त प्रायस्टित पर विस्वास करने के दवारा येश्व के बारा चेलो में यहुदा ने येश्व को पकड़वाया था और फिर आत्म हत्या कर ली थी वहाँ प्रेरिद पॉलुस था जिसने उसके जगा ली थी चेलो ने मतिया को चुना था लिकिन परमेश्वर ने पॉलुस को चुना था इसलिए पॉलुस येश्व का प्रेरिद बना और दूसरे चेलो के साथ माफी के सूसमाचार का प्रचार किया येश्व के बहुत सारे चेले सहित की तरम मौत पाये थे यहाँ तक कि जब उनको मौत का डर दिखाया गया फिर भी उन्होंने अपने विश्वास से इंकार नहीं किया और जाके मौल सूसमाचार का प्रचार किया उन्होंने सायद इस रिती से प्रचार किया होगा येश्व ने अपने बप्तिस्मा और लहु जो उसके पापों की माफी का सूसमाचार है उसके द्वारा आपके सारे पापों को धो दिया है येश्यू ने यर्दन में अपने बप्तिस्मा के द्वारा आपके सारे पापों को ले लिया है और आपके लिए कुरूस पर न्याय सहा येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर अपने लहु के सूसमाचार पर विस्वास करो और उध्धार पाओ मुल सूसमाचार सुनने की द्वारा और विस्वास करने की द्वारा वास्तों में कई लोग उध्धार पाएंगे वहाँ येशु के बब्तिस्मा और लहु और आत्मा में विश्वास का सामर्थ था येशु के चेलो ने पानी और आत्मा के सूसमाचार का प्रचार करते हुए कहा कि येशु परमेश्वर और उध्धार करता है उन्होंने पानी और आत्मा के सूसमाचार की गवाही दी उसके कारण से ही आप और मैं हमारे उध्धार के लिए येशु के बप्तिस्मा और लहु के सूसमाचार को सुन सकते हैं और पापों से उध्धार पा सकते हैं परमेशुर के अस्रिमित प्रेम और येशु के संपुन उधार से हम सब येशु के चेले बने हैं। क्या आप सभी लोग विस्वास करते हैं? येशु ने हमें इतना सारा प्रेम किया है कि उसने हमें पानी और आत्मा का सुसमाचार दिया। पापों की माफी दी और हम येशु के धर्मी चेले बने हैं। माफी के सच्चे सुसमाचार को सिखाने के लिए येशु ने अपने चेलों के पैर्द हुए। चब येशु ने बबतिस्मा लिया और कुरूस पर लहु बहाया, उसके द्वारा हमारे जीवन भर किये हुए सारे पाप धुल गए थे। यहां बात चेलों को और हमें सिखने की जरूरत है। येशु ने यहाबात हमें सिखाने के लिए चेलो के पैर धोये थे। हम उसके प्रेम और माफी के सूसमाचार के लिए येशु का धनेवाद करते हैं। येशु ने चेलो के पैर धोने के द्वारा हमें दो बात सिखाई थी। पहला पह उन्हें सिखाने के लिए था जो उसने कहा था कि जो मैं करता हूँ तू उसे अभी नहीं जानता परन्तु इसके बाद समझेगा। माफी का सूसमाचार यानि कि येशु के बबतिस्मा और उसके लहु के द्वारा हमारे सारे पाप धुल गया है। दूसरी बात यह थी कि येशु ने पापियों को बचाने के लिए और उनको धर्मी बनाने के लिए अपने आप को नमरक किया। हम जिन्होंने नया जिन्म पाया है उन्हें माफी के सूसमाचार का प्रचार करने के द्वारा दूसरों की मदद करनी चाहिए। हम जो पहले आये हैं, उनको दुसरों की सेवा करनी चाहिए, जो बाद में आने वाले हैं। येशु ने फसर के परव के दिन अपने चेलों के पैर्द हुए और उन दोनों कारण सपस्ट हुए कि और यहां उनकी कलीसया में अभी भी अस्तित्व में हैं। चेला कभी भी अपने गुरू से बड़ा नहीं हो सकता। इसलिए हम संसार को सूसमाचार का प्रचार करते हैं और जैसे येशु की सेवा करते हैं, वैसे ही उसकी सेवा भी करते हैं। हम जिन्होंने पहले उद्धार पाया है, उनको बाद में आने वाले लोगों की सेवा करनी चाहिए। यहां सिखाने के लिए येशु ने चलो के पैर धोये थे। पत्रस के पैर धोने के द्वारा उसने हमें बताया कि वह संपुन उद्धार है जिससे कि हम फिर भी कवी सैतान के द्वारा भ्रमित नहों। आप सब भी माफी के सूसमाचार यानि की पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विश्वास करने के द्वारा उद्धार पा सकते हैं। जिसने हमारे हर दिन के पापों को धो दिया है उस सूसमाचार पर विश्वास करो। हम माफी के सूसमाचार पर पानी और आत्मा के वच्चनों पर विश्वास करने के द्वारा शैतान के छल से बच सकते हैं। लोग आसानी से शैतान के द्वारा धोका खाते हैं और शैतान निरंतर उनके कानों में गुन-गुनाता है लोगों के शरीर पाप करते ही रहते हैं ऐसा जानने के बाद भी कोई पाप रही कैसे बन सकता है सारे लोग पापी हैं हाला कि हम उत्तर जानते हैं येशु ने अपने बबतिसमा के द्वारा सारे पापो को उठा लिया है ऐसा जानने के बावजूद भी विस्वासी कैसे पाप के साथ रह सकता है येशु ने पापो की सारी कीमत चुका दी है तो फिर हमें कौन से कीमत चुकानी बाकी है यदि हम पानी और लहू के सूसमाचार पर विस्वास नहीं करते तो शैतान के सब्द हमें ठीक लगेंगे लेकिन यदि सूसमाचार हमारे पक्स में है तो फिर परमेश्वर के वच्चन में हमारा विस्वास बदलने वाला विस्वास न होगा हमारा विश्वास पानी और लहू से नए जन्मकिसू समाचार पर होना चाहिए येश्व का बप्तिस्मा, उसका कुरूस का लहू और उसके मृत्यू और पुनुरुथान पर विश्वास करना ही सच्चा विश्वास है क्या आपने कभी पवित्र मिलाप पाले तंबू का चित्र देखा है? वह एक छोटा तंबू का घर है, घर के दो भागों में बाटा गया है बाहर का भाग पवित्र स्थान है और अंदर का भाग परम पवित्र स्थान है, जिसमें दयासन है पवित्र मिलाप पाले तंबू के बाहर के आंगन में कुल 60 खंबे हैं और पवित्र स्थान में 48 पट्टिया हैं परमेश्वर के वचन का मतलब समझने के लिए हमें पवित्र मिलाप पाले तंबू का चीतर हमारे दिमाग में रखना चाहिए तंबू के आंगन का द्वार किसका बना हुआ था? तंबू के आंगन का द्वार बनाने के लिए निले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुख्ष्म सनी के कपड़े का इस्तमाल हुआ था? वहाँ सुख्ष्म बटा हुआ और रंग भी रंगा था? परमेश्वर ने मुसा को द्वार निले बैंजनी और लाल रंग के रंगवे रंगी कपड़े से बनाने को कहा था, जिससे लोगों को प्रवेश द्वार ढूनने में आसानी रहे. द्वार निले, बैंजनी और लाल रंग के बटी हुए सुख्ष्म सनी के कपड़े से चार खंगु खंबो पर लटकाया गया था. यह चार सामगरी परमेश्वर के उध्धार का चिनह है, जिसके द्वारा उसके बेटे पर विश्वास करने वाले सारे लोगों को येशु के बptिस्मा और लहुक के द्वारा और उसके परमेश्वर होने के द्वारा उध्धार मिले. पवित्र मिलावपाला तंबू बनाने के लिए इस्तेमाल की गई सारी सामगरी का एक खास मतलब है और वह परमेशवर के वचन और येश्यु के द्वारा मनुष्य जाती को बचाने के लिए अपने योजना को प्रस्तूत करता है अब पवित्र मिलापपाले तंबु के आंगन का द्वार बनाने के लिए कितने प्रकार की सामगरी का इस्तमाल किया हुआ था चार अलग-अलग सामगरी का इस्तमाल हुआ था निले, बैंजनी, लाल कपड़ा और बटी हुई सुक्समसणी का कपड़ा यहां चारों हमेन नया जन्म पाने का सु समाचार पर मजबूती से विश्वास करने के लिए मदद करते हो और ये हमारे लिए बहुती महत्वपुन है यदि वे महत्वपुन नहीं होते तो यहां जानकारी बाइबल में इतनी विस्तूत रूप से नहीं दरसाई होती पवित्र मिलावपाले तंबु का द्वार बनाने के लिए इस्तमाल की गई सामगरी हमारे उध्धार के महत्वकी और संकेत करती है इसलिए परमेश्वर ने यह बाते मुसा को प्रगट की और जैसा उसने कहा है ठीक वैसा ही करने के लिए कहा पर्मेश्वर के सूर समाचार में निले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े का क्या अर्थ है? तंबू के उप्योग में ली हुई सारी चीजों का प्रतिक क्या है? येश्यू के बप्तिस्मा और लहु के द्वारा उसके उध्थार का पवित्र मिलाव पॉले तंबू के अंदर पवित्र स्थान और परम पवित्र स्थान के बीच में लटकाया हुआ परदा बनाने के लिए निले, बैंजनी और लाल रंग का कपड़ा और बटी हुई सुक्सम सनी के कपड़े का इस्तिमाल हुआ था महायाजक जो साल में एक बार परम पवित्र स्थान में जाता था उसका बागा भी इसी सामगरी का इस्तिमाल करके बनाया गया था निले रंग का कपड़ा येश्यू के बप्तिस्मा का चिनह है पहला पतरस 3.21 में वह कहता है कि उसी पानी का द्रस्थान भी अर्थाद बप्तिस्मा अब तुम्हें बचाता है पत्रश येशु के बप्तिस्मा की पुस्टी करता है जिसके द्वारा उसने इस वचन में जगत के सारे पापो को उठा लिया है जो प्रायश्रित के उद्धार का चिनहा है येशु के बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पाप उसके उपर डाले गए थे इसलिए नीले रंग का कपड़ा येशु के बक्तिस्मा उद्धार के वचन का महत्वपुन भाग है लाल रंग का कपड़ा येशु के लहु का चिनह है और बैंजनी रख का कपड़ा उसके इस्वरत्व येशु के राजा और परमेश्वर के दर्जे का चिनह है यहां तीनों रंग के कपड़े येशु में हमारे विश्वास और उद्धार के लिए महत्वपुन है महायाजक के द्वारा पहने जाते बहार के कपड़ों को एपोत कहा जाता था और एपोत का बागा भी नीले रंग का था महायाजक अपने सीर पर पगड़ी पहनता था जिसके उपर चोखे सोने की पट्टी बना कर उसके उपर यहोवा के लिए पवित्र ऐसे अक्सर खोदे गए थे पट्टी को पगड़ी के साथ नीले फीते से मांधा गया था नीले रंग की कपड़े के द्वारा दर्शाय गया सत्या नीले रंग का कपड़ा किसका प्रतिक है येशु के बप्तिस्मा का मैंने बाइबल में नीले रंग के कपड़े का मतलब देखा बाइबल नीले रंग के बारे में क्या कहती है हमें नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े को समझना पड़ेगा नीले रंग का कपड़ा पानी को दर्साता है वहाँ येश्यू का बप्तिस्मा है येश्यू मसी ने जगत के सारे पापो को अपने उपर लेने के लिए यहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया यदि येशु ने बप्तिस्मा से जगत के सारे पापो को नहीं लिया होता तो हम परमेश्वर के सनमुख पवित्र नहीं बन पाते इसलिए यर्दन में यहना बप्तिस्मा देने वाले ने बप्तिस्मा लेने की द्वारा जगत के सारे पापों को उठाने के लिए येशु को जगत में आना पड़ा पवित्र मिलापाले तंबू के आंगन के द्वार में निला रन था इसका कारण यह था कि हम येशु के बप्तिस्मा के बगेर पवित्र नहीं हो सकते सत्य यहा है कि लाल कपड़ा मसी के लहु का चिनहा है, जिसने सारी मनुष्य जाती के पापों का मुल्य चुकाने के लिए कुरूस पर लहू बहाया येशु मसी अपने बप्तिस्मा के द्वारा मनुस्य जाती के सारे पापों को अपने उपर उठाने के लिए और कुरूस पर बलिदान देने के द्वारा पापों के मुल्य को चुकाने के लिए इस संसार में आया येशु का बप्तिस्मा और लहु की मापी का सच्चा सुसमाचार है कि जिसकी भविश्यवानिक पुराने नियम में पवित्र मिलापपाले तंबु के लिए इस्तमाल किये गए रंग भी रंगी कपड़ों के द्वारा की गई थी तंबु के तक्ते बबुल की लकड़ी से बने हुए थे और उसके चूले पीतल के थे और उसके उपर चांदी की पट्टी लगाए गई थी सारे पापयों का उनके पापों के लिए न्याय हुआ क्योंकि पाप की मजदूरी मृत्यु है पुराने नियम के दोनों दिनों में किसी भी व्यक्ति को परमेश्वर के द्वारा नए जन्म से आस्विशित न किया जाए तब तक उसे अपने पापों के लिए बलिदान चड़ाना पड़ता था अलाकि नयनियम में येश्व का बप्तिस्मा जो पवित्र मिलाब पाले तंबु में नीले रंग के कपड़े के रुप में दर्शाया गया है उसने हमारे सारे पापे को उठा लिया है येश्व कृस्च तक हमारे पापों को लेकर गया उसके लिए लहू बहाया और उसका न्याय हुआ और ऐसा करने के द्वारा उसने हम सभी को बचाया जो माफी के सू समाचार पर विश्वास करते हैं प्रिय मसीहियो येशु का बप्तिस्मा येशु का उध्धर था जिसने हमारे पापों को उठाने के दुआरा हमें बचाया। येश्यू का बबतिस्मा हमें सिखाता है कि वह सारी मनुष्यजाती का सच्चा उठारग बना। हम इसे पवित्र मिलाप वाले तम्मु के लिए इस्तमाल किये गए रंगों में भी देख सकते हैं। द्वार के परदे में निले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुक्सम सनी के कढ़ाई के काम करने का स्पस्ट उद्देश्य हमें परमेश्वर के उद्धार के बारे में कहना था यहां बटी हुई सुक्सम सनी के कपड़े का मतलब है कि उसने बिना किसी अप्वात के हम सभी को पापों से बचाया है वह प्रायश्रित के उध्धार के लिए निश्चित रूप से महत्वपुन था हम पवित्र मिलापपाले तंबू के द्वार के लिए इस्तमाल की गई सारी सामगरी में देख सकते हैं कि येश्चु मस्री ने बिना किसी योजना के लापरवाही से हम पापियों को नहीं बचाया था उसने परमेश्वर की योजना का पालन करके बप्तिस्मा लिया, खुरूस पर लटका और मनुष्य जाती को परिपूर्ण करने के लिए मुरुत्यु में से पुनुरुत्तित हुआ निला, बैंजनी और लाल कपड़ा माफी के सूसमाचार की सामगरी से येश्चु ने उन सब को बचाया जिन्होंने उसके उद्धार पर विस्वास किया पुराने नियम की पीतल की होदी का नये नियम के बप्तिस्मा का प्रतिक है क्यों याजक पवित्र स्थान में जाने से पहले अपने हाथ और पैर्ध होते थे क्योंकि उनको परमेश्वर के सनमुख पाप रहित खड़ा रहना था हाथ दोने का पात्र भी पीतल से बना हुआ था पीतल येश्व ने हमारे लिए सहन किये न्याई को दरसाता है हाथ दोने का पात्र सुसमा चार के वचन का चीन्व है जो हमें कहता है कि हमारे सारे अपराद धुल चुके हैं वहां हमें बताता है कि कैसे जो नीले रंका है वहाँ पापों के प्रायश्रित का सूसमाचार है दूसरे सब्दों में युहना बक्तिस्मा देने वाले से येश्यू का बक्तिस्मा वहाँ प्रायश्रित के द्वारा उद्धार के सूसमाचार के वचन है पहला युहना अध्याई 5 में लिखा है कि जैसे जिस जहीने जगत को जीत लिया है वह हमारा विश्वास है क्योंकि गवाही देने वाले तीन है आत्मा और पानी और लहू और तीनों एक ही बात पर सैमत है वह हमें कहता है कि जो परमेश्वर के पूत्र के उपर विस्वास करता है उसके अंदर पानी, लहु और आत्मा की गवाही भी है परमेश्वर ने हमें प्रायश्टित के सूसमाचार पर विश्वास करने के द्वारा पवीत्र होने के लिए और पवीत्र मिलाव पॉले तंबू में प्रवेश करने की अनुमतिदी है इसलिए हम अब विश्वास से ही जी सकते हैं परमेश्वर के वचनों को समझ सकते हैं, उसके द्वारा आशिशित हुए हैं और धर्मी सा जीवन जी सकते हैं परमेश्वर के लोग बनने का मतलब है कि प्रायश्वित के सूसमाचार के द्वारा उध्धार प्राप्त करना और पवित्र मिलाप पाले तंबू के अंदर जीवन जीना आज कई लोग कहते हैं कि पवित्र मिलाप वाले तंबू के द्वार पर निले, बैंजनी और लाल कपड़े का मतलब समझे बिना केवल विस्वास करना ही काफी है यदि कोई व्यक्ति इन चीजों का मतलब जाने बिना येशु पर विस्वास करता है तो उसका विस्वास सचा नहीं है क्योंकि अभी भी उसके दिल में पाप होगा प्रायशिक का सूसमाचार यानि की पानी, लहु और आत्मा के सूसमाचार के द्वारा नया जन्म पाने के सत्यप पर अविस्वास के कारण ऐसे लोगों के दिलों में अभी भी पाप होगा यदि किसी अंजार व्यक्ति का मुल्यांकन करने को कहा जाए और यदि वो सुरोताओं को खुश करना चाहे तो वह केवल हाँ, मैं इस व्यक्ति पर विस्वास करता हूँ, वास्तों मैं उनसे मिला नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं उन पर विस्वास करता हूँ क्या आपको लगता है कि सुरोता यह सुनके खुश होंगे? सायद आप में से कुछ लोगों ने ऐसा किया होगा. लेकिन यह ऐसा विश्वास नहीं है जैसा परमेश्वर हमसे चाहता है. पर्मेश्वर चाहता है कि हम पापों की माफी के सु समाचार पर विश्वास करे। नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े के द्वारा येश्व का उत्थार। हमें येश्व पर विश्वास करने से पहले यह जानना चाहिए कि उसने हमें सारे पापों से कैसे बचाया है हम येशु पर विस्वास करते हैं तब हमें जानना चाहिए कि उसने पानी, लहु और आत्मा द्वारा हमें कैसे बचाया जब हम सच्ची रिती से समझते हैं तब हम सच्चे और संपूर्ण विस्वास का अनुभव कर सकते हैं। इस सत्यों को जाने बिना हमारा विस्वास कभी भी संपूर्ण नहीं होगा। सच्चा विस्वास केवल येशू के उद्धार की गवाही, माफी का सूसमाचार और येशू मनुष्य जाती का सच्चा उद्धारक है, यह समझने के द्वारा ही आता है. तो फिर येशू का मजाक उड़ाने वाला विस्वास कैसा होगा? ऐसा होगा. ऐसा विस्वास जो येशु का मजाक उडाता है विस्वास के लिए सबसे जरूरी क्या है? येशु के बप्तिसमा का सटिक गडान आपको ऐसास होना चाहिए कि येशु पर मनस्वी रिती से विस्वास करना वह उसका मजाक उडाने के जैसा है येशु पर विस्वास करना कठिन लगता है लेकिन वह परमेश्वर और परमेश्वर का पुत्र है इसलिए मुझे किसी भी तरीके से उस पर विस्वास करना ही पड़ेगा तो फिर आप येशु का मजाक उडा रहे हैं येशु नहीं चाहता कि कोई भी मनस्वी रिती से येशु पर विस्वास करे या बिना वज़के उसमें विस्वास रखने का प्रयास करे वह अच्छा रखता है कि हम प्रयास रित के सुसमाचार को जानने के द्वारा उस पर विस्वास करे जब हम येशु में विस्वास करते हैं तब हमें कबूल करना चाहिए कि प्रयास रित का सुसमाचार येशु का बब्तिस्मा और लहु है जब हम येशु में विस्वास करे तब हमें उसके वच्षन के द्वारा प्रायस्छित का सुलसमाचार समझना चाहिए और खास तोर पर यह जानना चाहिए कि उसने हमारे पापों को किस तरह साफ़ किया है हमें यह भी जानना चाहिए कि पवित्र मिलाव पॉले तंबू के द्वारा द्वार पर नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का क्या मतलब है फिर हम सच्चा विश्वास पास सकते हैं और अनन्तकाल तक जो रहने वाला है हम यह पे विश्वास किये बिना नया जिन्मन नहीं पासकते जो नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े की अनुभूती है पवित्र स्थान में जाने से पहले याजग क्या करते थे वे पितल की हौदी के पानी से अपने हाथ और पैर्ध होते थे हमारे प्रभु येश्व ने हमें बताया है, जब हम देखते हैं कि उसने कैसे हमें संपुन रिती से बचाया है, तब हम उसकी स्तूती करते हैं हमें पवित्र मिलाब पाले तंबू की और देखना चाहिए उसने हमें पवित्र मिलाब पाले तंबू के नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े के द्वारा प्रायशित के सूसमाचार के वचन दिये हमें प्रभु का धन्यवात करना चाहिए और उसकी स्तूती करने चाहिए हमारे प्रभु ने हमें पवित्र मिलाब पाले तंबू के द्वार के गुप्त रहस्य से हमें बचाया है निले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुक्सम सनी के कपड़े से उसने हमें बचाया है क्या उसने इन चीजों के द्वारा हमें उसके उध्धार का रहस्य कहा है क्या आप और मैं उस रिखी से बचे है यदि हम निली बेंजनी और लाल रंग के कपड़े के वचनों पर विश्वास नहीं करते तो प्रायस्टित के सुसमाचार के द्वारा कोई उद्धार नहीं हो सकता निला रंग परमेश्वर को नहीं दरसाता वहां येश्यु के वप्तिस्मा का चिन्ह है वहां येश्यु का वप्तिस्मा है जिसने हमारे पापों को उठा लिया है कोई भी इंसान निले रंग के कपड़े पे विश्वास किये बगेर होम बली की वेदी तक प्रवेस्व नहीं कर सकता हाला कि वह पवित्र स्थान में प्रवेस नहीं कर सकता जहां परमेश्वर की उपस्तिती होती है इसलिए पवित्र मिलाप पॉले तंबू के द्वार में प्रवेस करते पहले हमें निले कपडे, लाल कपडे और बेंजनी कपडे पर विस्वास करना चाहिए जब हम विश्वास करते हैं केवल तभी परमेश्वर हमारा स्विकार करते हैं और पर्दे के द्वारा परम पवित्रस्थान में प्रवेश करने की अनुमती देते हैं कुछ लोग तंबू के बहार के आंगन में प्रवेश करते हैं और सोचते हैं कि वह अंदर जा चुके हैं, लेकिन यहां उद्धार नहीं है, उद्धार पाने के लिए हमें कितना अंदर जाना चाहिए, हमें पवित्र स्थान में प्रवेस करने के लिए शक्सम बनना चाहिए, परम पवित्र स्थान में प्रवेस करने के लिए हमें पीतल के बरतन के पास से गुजरना पड़ेगा पीतल का बरतन येशु के बप्तिस्मा को दरसाता है और हमें येशु के बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे हर दिन के पापों को दोना पड़ेगा और पवित्र स्थान में प्रवेस करने के लिए पुराने नियम में याजकों को प्रवेस करने से पहले अपने आपको साफ करना पड़ता था और नए नियम में उनके जीवन भर के पाप धुल गए है यह दिखाने के लिए चेलों के पैर धोये गए रोमियो 6.23 में लिखा है क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है परन्तु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु येश्व मसी में अनन्द जीवन है परमेश्वर बिना किसी अप्वात के मनुष्य के पापों का न्याई करता है लेकिन उसने पापों को अपने बेटे पर डाल कर हमारी जगह उसका न्याई किया यहां परमेश्वर का प्रेम है उसका उध्धार है सच्चा उध्धार केवल जब हम प्रायश्वर के सूसमाचार जिसमें येश्व का बप्तिस्मा लहु बुत्यू और पुनुरुथान संबिलित है उस पर विश्वास करते हैं तब ही पा सकते हैं नया जिन्म पाने के लिए विप्ति को बाईबल के सत्य और पाक के प्रायश्वर के सूसमाचार को तिरस्कृत नहीं करना चाहिए हमें करने के लिए एक मात्र काम कौन सा है वह है सूसमाचार परमेश्वर के लिखित वचनों पर का विश्वास मैंने अबी भी ऐसे ही चीज़ के बारे में बात करते हैं, तो मैं नहीं जानता, तब मैं विनम्रता से कहता हूँ कि वह मुझे समझाए. लेकिन जब मैंने पवीत्र मिलावपाले तंबू के बारे में आसपास पुछा, तो कोई भी मुझे नहीं बता पाया. तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ? मुझे फिर बाइबल के पास आना पड़ा. बाइबल में पवीत्र मिलावपाले तंबू के बारे में कहा लिखा है. निर्ग मन में उसके बारे में विस्तुरूत तोर पर लिखा गया है. यदि कोई व्यक्ति ध्यान पुर्वक इस पुस्तक को पड़े, तो वो व्यक्ति परमेशुर के लिखी तवचनों के द्वारा उसका मतलब समझ सकता है. प्रियमित्रो, आप लापर भाई से येशु पर विश्वास करने से उद्धार नहीं पा सकते. आप केवल नियमित कलीशय में जाने से नया जिन्मन नहीं पा सकते. हम जानते हैं कि येशु ने निकुदिमस से क्या कहा. युहना 3, 5 और 10 में कहा है, मैं तुझ से सच-सच कहता हूँ, जब तक कोई मनुस्य जल और आत्मा से न जन्में, तो वह परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता. तो इस्राइलियों का गुरु होकर भी क्या इन बातों को नहीं समझता? जो लोग येशु पर विस्वास करते हैं, उन्हें नीले, लाल और बेंजनिक कपड़े पर विस्वास करना होगा. हमें विस्वास करना चाहिए कि येशु जगत के सारे पापियों का उद्धार करता है. इस विस्वास के बगर कोई भी नया जन्म नहीं पा सकता, और परवेश्वर के राज्य के पवित्र स्थान में प्रवेश भी नहीं कर सकता. उसके बगर व्यक्ति इस जगत में विस्वास योगता से भी जी नहीं सकता. क्या यह आसान नहीं है कि कोई भी व्यक्ति केवल येशु पर विस्वास करके नया जन्म पा सकता है? हाँ आपने उद्धार पाया है मैंने भी उद्धार पाया है हम सब ने उद्धार पाया है कितना आसान लेकिन कई ऐसे लोग भी है जो सच्ची रिती से नया जन्म पाये बिना ही येशु पर विस्वास करते हैं हमें बाईबल में सत्यों को जानना चाहिए और साथ ही येशु पर विस्वास भी करना चाहिए हमें पवित्र मिलाव क्वाले तंबू में प्रवेश करने के लिए और विस्वास के स्थर में प्रवेश्वर के साथ रहने के लिए बाईबल में माफी के सू समाचार और निले बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का मतलब समाचना चाहिए। जब तक येशु हमें अपने राज्य में ले जाने के लिए वापस नहीं आता, तब तक हम विश्वास के तंबू के अंदर आनंद से रह सकते हैं। येशु पर सच्ची रिती से विश्वास करना हमारे लिए बहुती महत्वपून है। निले रंग के कपड़े से पवित्री करण के मूल सु समाचार का आरंग होता है। येशु के क्रूस के अलावा हमारे उध्धार के लिए अनिवार्य शर्थ कौन सी थी। येशु का वक्तिसमाव। लोग ऐसा सोचते हैं कि वे गलती किये बिना संपून रिती से जीवन जी सकते हैं। हाला कि अच्छा करने के लिए जितनी कोसिस वो करते हैं, उतना जल्दी से वह अपनी कमजोरी को डुणेंगे। मनुष्य कितना आप्रून हैं, इसलिए पाप न करना उसके लिए संपू है। हाला कि येश्य ने निले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े, यानि कि प्रायश्रित के सु समचार से हमारा उद्धार किया है, इसलिए हम पवित्र बन सकते हैं, और परमेश्वर के स्थान में प्रवेश कर सकते हैं। यदि परमेश्वर ने हमें नीले, बेंजनी और लाल कपड़े से उधार नहीं दिया होता, तो हम खुद से पवित्रस्थान में प्रवेस करने के लायक नहीं बन पाते। इसका क्या कारण है? यदि केवल अपने सरीर से संपूर्ण जीवन जीने वाले ही पवित्रस्थान में प्रवेस कर पाते, तो ऐसा कोई भी न होता, जो लायक न बन पाता। जब कोई सच्चे सुसमाचार को जाने बिना येशु पर विश्वास करता है, तब वह केवल अपने दिल में पापों को बढ़ाता है। येशु ने अपनी योजना के तहद हमें उध्धार दिया है। निले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुक्सम सनी के कपड़े का सुसमाचार। उसने हमारे सारे पापों को धो दिया है। क्या आप इसमें विश्वास करते हैं? हाँ। जब आप सुसमाचार की गवाई देते हैं, केवल तभी आप अपने सिर पर सोने की पटी रख सकते हैं। जो कहती है यहोवा के लिए पवित्र और राजपदधारी याजकों का समाज। केवल तभी आप लोगों के सामने खड़े रख सकते हैं। और उनको कह सकते हैं कि आप परमेश्वर के सेवकों और राजपदधारी याजकों के रूप में काम करते हो। महायाजक के पगड़ी के उपर सोने की पटी होती हैं और उसे नीले रंग के फीते से बांदा होता है। क्यों नीला रंग क्योंकि येश्व ने हमें माफी के सू समाचार से बचाया है। हमारे सारे पापों को उठा लिया है और अपने बप्तिस्मा के द्वारा हमें पाप रहित किया है। नए नियम का बप्तिस्मा पुराने नियम के हाथ रखने के समान है। हम येशु के उपर चाहे जितनी तत्परता और निष्ठा पुर्वक विस्वास करे लेकिन फिर भी निले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े के गुप्त सब्दों को रहश्य को पैचाने बिना हम परमेश्वर के लिए पवित्र खुदी हुई पट्टी को हासिल नहीं कर सक हम नियाई कैसे बन सकते हैं मत्ती 3.15 में लिखा है क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पुरा करना उचित है येशु ने बप्तिस्मा लिया और हमें जगत के सारे पापों से उध्धार दिया अपने बप्तिस्मा के द्वारा उसने हमारे सारे पापों को उठा लिया है और हम विश्वासी धर्मी बनें यदि येशु का बप्तिस्मा नहीं होता तो हम कैसे कह पाते कि हम पाप रही थै यदि हम येशु में विश्वास करे और चिलाए क्रूस पर उसके बृत्यू के बारे में सोचे फिर भी सारे आंसू इस जगत के पापों को धो नही सकते थे नहीं हम चाहे कितना भी रोते और पच्टावा करते फिर भी हमारे पाप हमारे अंदर ही रहते यहोवा के लिए पवित्र उसने अपने बप्तिस्मा और लहु के द्वारा हमारे सारे पापों को उठा लिया है इसलिए परमेश्वर ने हम पापियों के सारे पापो को येशु पर डालने की अनुमति दी और उद्धार के वचन बाईबल में लिखे हुए हैं इस कारण से हमारे सारे अप्राग और कमजोरी के बावजुद हम धर्मी बने हैं इसलिए अब हम परमेश्वर के सन्मुक में खड़े रह सकते हैं अब हम धर्मी के तोर पर जीवन जी सकते हैं और जगत को सू समाचार का प्रचार कर सकते हैं मैंने उद्धार पाया है आपने उद्धार पाया है हम सब ने उद्धार पाया है परमेश्वर की अनुग रही योजना के मुताविक हमने उद्धार पाया है आपके रिदे में प्रायस चित के सू समाचार के वच्चन के बगएर आपको उधार नहीं मिल सकता फिर बले ही आप चाहे जितना प्रायास क्यों ना करे वहाँ अनुचित प्रेम के बारे में लोग प्रिय कोरियन गीत के जैसा है ओ मैं जब उसे देखता हूँ तब मैं उसके करीब हो जाता हूँ तब मेरे धड़कने तेज हो जाती हैं मैं अनुचित प्रेम में ही हूँ मेरी धड़कने तेज हो जाती है लेकिन उसकी नहीं मेरा प्रेम कभी वापस नहीं मिला दुर्भाग्य से कई सारे मसीह परमेश्वर के प्रती आज भी अनुशित प्रेम रखते हैं लोग ऐसा सोचते हैं कि उद्धार अलग-अलग लोगों को अलग-अलग तरीके से मिलता है वे पुछते हैं क्यों केवल वह बप्तिस्मा के सुसमाचार से ही मिलता है यदि वह येश्व के बप्तिस्मा का सुसमाचार नहीं है तो वह संपूण उद्धार नहीं हो सकता केवल इसी रिती से हम परमेश्वर के सनमुख धर्मी बन सकते हैं क्योंकि केवल इसी रिती से हम अपने सारे पापों से सुध हो सकते हैं नीले रंग के कपड़े का उद्धार जो येश्व ने हमें दिया वो क्या है हमें धर्मी कौन बनाता है नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का सुसमाचार नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े के सुसमाचार से मिलता उद्धार सारी मनुष्य जाती के लिए परमेश्वर की भेट है इस भेट ने हमें पवित्र तंबू में प्रवेश करने और सांति से जीवन जीने के लिए सक्सम बनाया है उसने हमें धर्मी बनाया है कलिस्या में रहकर की कलिस्या के द्वारा प्रस्रिक्षित होने के लिए उसने हमें शक्सम बनाया है जब भी हम परमेश्वर के सन्मुक में प्रात्ना करने के लिए जाते हैं तब सू समाचार हमें अपने प्रेम से आस्विशित करती है इसलिए उद्धार हमारे लिए बहुत ही मुल्यवान है येश्व ने हमें चटान पर विश्वास का घर बनाने के लिए कहा है चटान उसके बप्तिस मकासू समाचार है हम सभी को उद्धार पाना चाहिए उद्धार के साथ जीना चाहिए सुर्ग में जाना चाहिए अनंत जीवन प्राप्त करना चाहिए और परमेश्वर की संतान बनना चाहिए प्रियमित्रो प्रायश्रित के सूसमाचार के कारण हम विस्वास से पवित्र तंबू में प्रवेस करने के लिए सक्सम बने है हमारे सारे पाप धुल गए और कुरूस के न्याही के कारण येश्व के बप्तिस्मा के सूसमाचार पर विस्वास करने के द्वारा हमने उध्धार पाया है हमारे सारे पापो के लिए भरपुर प्रायश्रित येश्व का बप्तिस्मा और लहू वह सूसमाचार है जिसने हमारे सारे पापो को धो दिया है क्या आप इसमें विश्वास करते हैं? प्रायश्रित का स्वर्ग्य सूसमाचार ही सच्टा सूसमाचार है जिसने पूर्ण रूप से हमारे पापों को धो दिया है हमने प्रायश्रित के सूसमाचार पर विश्वास करने के द्वारा नया जन्म पाया है येशु ने हमें प्रायशित का सूसमाचार दिया है, जिसने हमारे हर दिन के सारे पापों को और भविशे के पापों को भी धो दिया है प्रभु किस्तुति हो हाललुया पानी और आत्मा का सूसमाचार येश्व मसी के द्वारा परिपून हुआ और प्रचारित हुआ सच्चा सूसमाचार है यहा किताब येश्व के सूसमाचार पानी और आत्मा के सूसमाचार के रहस्य को प्रगट करने के लिए लिखी गई है क्योंकि कई सारे लोग संपून सत्यों को जाने भी ना ही येशु पर विश्वास करते हैं इसलिए वे मसीही धर्म सास्तर की दुनिया में केवल कट्टरवादी या धार्मिक अनेक्तावादी होने के बारे में घमंड करते हैं संचप में वे जूटी सिक्सा और भ्रम में जीवन जीते हैं इसलिए हमें वापस जाना चाहिए और सच्चे सुसमाचार में विश्वास करना चाहिए अभी भी देर नहीं हुई है जो लोगों को पानी और आत्मा से नया जन्म पाने के सुसमाचार के बारे में प्रस्टन है उनके लिए मैं दूसरी किताब में ज्यादा विस्तूत रूप से बताऊंगा